हेलो दोस्तों, welcome back to tips dot com. मैं हूं आपका अपना अकाउंटिंग दोस्त सरबजीत सिंह। चलिए आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना न्यू सेशन 2023 से 2024, जिसमें मैं बेस लूँगा Usha Publication की बुक को और उसको बेस लेकर ही सारे का सारा कोर्स आपको समझाऊंगा। और ये स्पेशली कोर्स बन रहा है किसके लिए, पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड से, जिससे मैं खुद पढ़ा हूँ। ओके, सो पहले मैंने कॉमन लेक्चर सारे बनाए थे, लेकिन अभी मैं बुक्स के रिगार्डिंग लेक्चर बनाने जा रहा हूं, तो इसलिए मैंने सोचा कि पहले पंजाब का सिलेबस कवर कर लेते हैं, क्योंकि पंजाब के स्टूडेंट्स को अपनी बुक्स अभी तक यूट्यूब पर नहीं मिल रही हैं। तो हम आपको टॉपिक भी समझाएंगे और आपकी बुक सॉल्विंग में हेल्प भी करेंगे ऑन यूट्यूब। ओके, इस कोर्स में हम डेली लेक्चर पोस्ट करेंगे, ठीक है। टाइमिंग आप डिसाइड कर लो, कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए, 3 बजे चाहिए, 4 बजे चाहिए या 5 बजे चाहिए। अभी मैं 4 बजे स्टार्ट कर रहा हूँ, 4 बजे ही वीडियो आने वाला है। बाकी हम एक वीक और 2 वीक देख लेंगे कि कितने कमेंट्स हमारे 5 के लिए हैं और कितने 3 के लिए हैं और कितने 4 के लिए हैं। जिस जो भी टाइमिंग सेट बैठेगी उस हिसाब से आगे आने वाली वीडियो के टाइमिंग एडजस्ट कर लेंगे। मैं 4 बजे स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। संडे को आपका ऑफ रहेगा। वीक में हम 6 डेज आपको लेक्चर्स देंगे और संडे को आप हमारे फ्री टेस्ट ऐप में जाके दे सकते हो, जिससे आपकी रिवीजन हो जाएगी। ओके, तो इसमें मैं पूरे का पूरा आपका बुक सॉल्व करवाऊंगा, उसमें उसकी इलस्ट्रेशंस भी होंगी इंपॉर्टेंट वाली और क्वेश्चंस भी होंगे सारे इंपॉर्टेंट वाले, जिसके साथ आपका पूरा सिलेबस फ्री ऑफ कॉस्ट में कवर हो जाएगा। तो फिर देर किस बात की है, चलो पंजाब वालों सब्सक्राइब करो और चैनल को और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल सके जो भी मैं वीडियो डालूं, चाहे वो टॉपिक की हो, चाहे वो इलस्ट्रेशन हो, चाहे वो क्वेश्चन हो। तो शेयर कर दीजिए वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ जो अभी कॉमर्स प्लस टू में पढ़ रहे हैं, उनको भी फ्री ऑफ कॉस्ट ट्यूशन मिल सके। हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द आपका सिलेबस सारा कवर हो जाए। वैसे तो आपके 6 से 7 मंथ लगने वाले हैं, क्योंकि one by one question cover करने की कोशिश करेंगे हम। एक एक कंसेप्ट आपका क्लियर कर दूंगा मैं, को बहुत ही बारीक बारीकी से समझाऊंगा कि कैसे कैसे ये चीज़ हम जो अकाउंटिंग है, ये चेन है एक कैसे बनती है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत और बहुत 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 ही अच्छे तरीके से समझने के लिए फर्स्ट चैप्टर हमारा accounting not for profit organisations.
तो आज का लेक्चर हमारा पहला लेक्चर है, इसमें हम कवर करेंगे हमारे फर्स्ट चैप्टर का पहले तो meaning not for profit organisation का, फिर डिफरेंस भी समझाऊंगा ताकि आपका मीनिंग और अच्छे तरीके से क्लियर हो जाए। Profit organisation and not for profit organisation दोनों के बीच में डिफरेंस समझेंगे। उसके बाद अकाउंट्स कौन-कौन से बनते हैं जिनको हम बोलते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। मेनली आपने प्रिपेयर करनी है Not For Profit Organisation की फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ओके। और उसके बाद देखेंगे हम इम्पॉर्टेंट टर्म्स जो नए वर्ड्स आने वाले हैं जो नए चैप्टर के साथ, जो आपको आ, पहली बार सुनने को मिलेंगे। आ, उनका मीनिंग मैं आपको पहले ही समझा दूंगा ताकि आपको क्वेश्चन करते टाइम वो वर्ड्स नए ना लगे, उनका थोड़ा सा इंट्रो मिल जाएगा आपको पहले ही, ओके। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं हम meaning of not for profit organisation. अब npo होता क्या है, Not For Profit Organisation क्या है? सिंपल सा नाम से ही अपने क्लियर होता है, वो वाले organisation जिनका मेन टास्क या मेन एम प्रॉफिट कमाना नहीं होता, not for profit organisation, okay. अब आप पूछोगे सर जिसका प्रॉफिट कमाना ही एम नहीं है तो वो तो फिर बिजनेस ही नहीं है। हाँ, आप एग्जैक्टली सही बोल रहे हो कि ये बिजनेसेस होते ही नहीं हैं, ये होती हैं सोसाइटीज़ जो कि सोशल वेलफेयर के लिए काम करती हैं। किसी भी कॉज को उठा लेते हैं, उस कॉज को पकड़कर वो सोसाइटी के बेनिफिट्स के लिए काम करती हैं, उन organisation को हम बोलते हैं Not For Profit Organisations. वो सोशल कॉज कोई भी हो सकता है, जैसे हाँ, किसी को मेडिकल फैसिलिटी देना जिस जिसके अंदर आपके हॉस्पिटल्स, चैरिटेबल लैब्स, ठीक है, चैरिटेबल डे केयर्स, ये सारा कुछ आ जाता है, ठीक है। और जहाँ फिर किसी को फ्री में एजुकेशन देना, उसमें फ्री चैरिटेबल स्कूल्स आ जाते हैं, कॉलेजेस आ जाते हैं, यूनिवर्सिटी कोर्सेज भी आ जाते हैं, चैरिटेबल लोग पढ़ाते हैं, कोई पर्सनल भी लोग अपनी organisation खोल के जो एबल बच्चे हैं ना, जिनके पास पैसा नहीं है लेकिन वो पढ़ना चाहते हैं, उनको फंड करते हैं और जो महंगे महंगे कॉलेज हैं उनमें भी भेजते हैं स्कॉलरशिप लगा के, ठीक है। जहाँ फिर इसमें क्लब्स भी हो सकते हैं जो प्रॉफिट कमाना जिनका काम नहीं होता। एक जैसे बंदे हैं एक सोसाइटी के, वो मिलके एक क्लब बना लेते हैं कि हम जहाँ पर अपने स्पोर्ट्स का सारा खर्चा पानी क्लब से करेंगे, ठीक है। तो क्लब की एग्जांपल मैंने इसलिए दी है आपको कि आप यही मत सोचना कि ओनली चैरिटी पर्पस के लिए ही हम Not For Profit Organisation बनाते हैं, हम अपने सेटिस्फैक्शन के लिए भी Not For Profit Organisation बनवाते हैं, ठीक है।
अब आप ये भी सोच रहे होंगे कि Not For Profit Organisation है और उनको बुक्स की क्या ज़रूरत है, वो तो ऐसे ही चल जाएंगी। लेकिन ऐसे कैसे चलेगी बेटा, आपको समझना पड़ेगा कि अगर कोई भी organisation है उसमें जितना भी पैसा आएगा जाएगा, उसको जो सर्विसेज वो देंगे अपने मेंबर्स को, वो सर्विसेज के लिए भी कोई बंदे उनको हायर करने पड़ेंगे, उनको तो सैलरी देनी पड़ेगी ना। तो अगर उनको सैलरी देनी है तो organisation के पास पैसे का हिसाब होगा, तभी वो मंथली बेसिस पे उनको पैसे दे पाएंगे, क्योंकि जो एम्प्लॉई हैं वो तो जॉब कर रहे हैं, वो तो अपनी, अ, अ, रहने सहने के लिए पैसा कमा रहे हैं, ठीक है। तो वो थोड़ी ना चैरिटी करेंगे कि फ्री में जॉब करेंगे जहाँ पर, ओके। अब हम इन दोनों में डिफरेंस भी देख लेते हैं, Not For Profit Organisation और प्रॉफिट अर्निंग organisation में, जिसके साथ आपका और भी अच्छे तरीके से मीनिंग क्लियर हो जाएगा इसका। पहला डिफरेंस है हमारे पास objective. सबसे बड़ा डिफरेंस इसका है ही objective का। Not For Profit Organisation का मेन ऑब्जेक्ट होता है कि अपने members को सर्विसेज देनी है। उस सर्विसेज में, अ, कई टाइप की सर्विसेज आ सकती हैं, वो जो भी हो वो सारी सर्विसेज देना ही उनका मेन एम होता है, प्रॉफिट कमाना उनका मेन एम नहीं होता। लेकिन प्रॉफिट organisation का मेन ऑब्जेक्ट ही प्रॉफिट कमाना होता है। अगर वो प्रॉफिट नहीं कमाएंगे तो वो organisation फेल हो जाएगी, उनको कहीं से पैसा आएगा ही नहीं। सेकंड डिफरेंस है हमारे पास नेट रिजल्ट्स। अब जो भी नेट रिजल्ट निकलता है Not For Profit Organisation में, उसे हम प्रॉफिट या फिर लॉस नहीं बोलते, उसे हम फंड्स में सरप्लस या फिर डेफिशिएंसी बोलते हैं। और प्रॉफिट organisation में हमारे पास रिजल्ट निकल के आता है प्रॉफिट या फिर लॉस, या तो बिजनेस ने कमाया है या तो बिजनेस ने गवाया है। थर्ड डिफरेंस है हमारे पास फाइनल अकाउंट्स। जे हम समझेंगे आगे सारे, जहाँ पर मैं आपको न-, नेम बता देता हूँ। तीन टाइप के अकाउंट हम प्रिपेयर करते हैं Not For Profit Organisation में, receipt and payment account, income expenditure account and balance sheet. Profit organisation में हाँ भी हम तीन अकाउंट ही प्रिपेयर करते हैं। उसमें हमारे पास आ जाता है manufacturing and trading account, profit and loss account and balance sheet, और एक कैश अकाउंट तो हम वैसे बुक्स में ही प्रिपेयर कर लेते हैं। आगे हैं फंड्स। फंड्स में डिफरेंस मीन्स क्या है, जो सोर्स है Not For Profit Organisation के, जहां से वो पैसा आता है, उनका पैसा आता है through donation, membership fees, subscriptions, entry fees and surplus, जो पैसा बचा इन सबसे, ओके। और प्रॉफिट organisation के फंड्स अरेंज होते हैं थ्रू कंट्रीब्यूशंस फ्रॉम प्रोपराइटर्स या फिर अकमुलेटेड प्रॉफिट से।
तो चलिए आगे मैं समझाता हूं इसकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जिसको हम बोलते हैं फाइनल अकाउंट्स भी। ओके, अब Not For Profit Organisations में मेनली तीन फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर होती हैं, जिसमें सबसे पहली है हमारे पास रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट, दूसरा है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट और तीसरा है बैलेंस शीट। अब रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट तो एज सिमिलर है हमारे कैश बुक के, जो हमने लास्ट प्लस वन में समझा था ना पूरा चैप्टर बहुत अच्छे तरीके से। अगर आपने नहीं समझा तो मेरे प्लस वन के लेक्चर भी पड़े हैं पिछले साल वाले, वो देख लीजिए, उसमें आपको मिल जाएगा। Means receipt and payment account में आपने सिंपली कैश कितना आया और कैश कितना गया इस चीज़ का हिसाब रखना होता है, ठीक है। Inflow of cash and outflow of cash ही देखना होता है। Inflow means receipt, outflow means payment. Time का कोई लोचा नहीं होगा इसमें, टाइम कोई भी ध्यान रखने में ज़रूरत नहीं है। जस्ट आपने देखना है कि जो जिस ईयर की मैं बुक्स बना रहा हूँ उस ईयर में मेरे पास पैसा आ रहा है कि मेरे पास से पैसा जा रहा है। जी, उसी ईयर में अगर आपके पास पैसा आ रहा है तो आप रिकॉर्ड करोगे, अगर उसी ईयर में कोई पैसे की पेमेंट आपकी जा रही है तो तभी आप रिकॉर्ड करोगे। अगर उसके अलावा अगले साल में पेमेंट आएगी जब पिछले साल में पेमेंट आई थी उसका रिकॉर्ड इसमें नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास अकाउंट जो बनना है वो है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। अब इनकम एंड एक्सपेंडिचर सिमिलर है प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन का जो हमने बनाया था प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ठीक है। पिछले साल आपने स्टडी किया ना प्लस वन में प्रोप्राइटरशिप की बुक्स में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, वो एज इट इज ही बनेगा ये, बस उसमें हम एक्सपेंसेस और इनकम ही डालते थे, लेकिन वो उसमें निकाला क्या जाता था, प्रॉफिट एंड लॉस। लेकिन इसमें भी हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर ही डालेंगे, लेकिन निकालेंगे क्या, सरप्लस या फिर डेफिशिएंसी। अगर तो हमें इनकम हो रही है ज़्यादा एक्सपेंडिचर से तो वो हो जाएगा सरप्लस, अगर आ, हमारे एक्सपेंडिचर ज़्यादा हो रहे हैं इनकम से तो उसे हम बोलेंगे डेफिशिएंसी। अब जी कैसे दोनों चीज़ें प्रिपेयर करनी है ये तो हम आगे जाके समझने ही वाले हैं, इसमें जस्ट मैं आपको बेसिक क्लियर करवा रहा हूँ। ओके, अब जो मेन चीज़ है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट जो डिफर हो जाता है रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट से, वो कैसे होता है कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में आप जो भी इनकम या एक्सपेंडिचर रिकॉर्ड करते हो या डालते हो वो करंट ईयर से रिलेटेड होता है।
Only and only current year के इनकम्स एंड एक्सपेंडिचर ही आप डालते हो इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में। ओके, ये नहीं देखोगे कि वो एक्सपेंडिचर आपने वहाँ पर पैसा स्पेंड किया भी है या नहीं, वो इस साल का खर्चा हो चुका है, चाहे वो क्रेडिट पर ही क्यों ना किया हो, लेकिन इस साल में कर लिया ना आपने खर्चा, तो आप रिकॉर्ड उसको करोगे। सेम वे इनकम है, अगर इस साल की इनकम है तो इस साल के इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में ही जाएगी, चाहे वो रिसीव्ड हो चाहे नहीं। ओके, और नेक्स्ट और लास्ट हमारा जो फाइनल अकाउंट बनेगा वो बनेंगे बैलेंस शीट। बैलेंस शीट्स भी एज इट ही होती हैं जैसे हमने प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में बनाई हैं, लेकिन इसमें आपकी दो बैलेंस शीट बनेंगी, एक बनेगी ओपनिंग बैलेंस शीट और दूसरी बनेगी closing balance sheet. Opening balance sheets में भी आपको कुछ मिसिंग फिगर्स निकालने को दी जा सकती हैं और क्लोजिंग बैलेंस शीट में उस, उन मिसिंग फिगर को आपने डाल के क्लोजिंग बैलेंस शीट फाइनल करनी होती है, इसलिए जो दोनों बनती हैं। ओके, समझाएंगे आगे, आने वाले हैं अभी क्वेश्चन बहुत करने हैं, टेंशन मत लीजिए, ये बेसिक है, आप माइंड में बैठा लीजिए जी ये चीज़ें हम करने वाले हैं, नोट्स प्रिपेयर कर लीजिए इसके, ठीक है। अब एक बात मैं और बता देता हूँ आपको, आपको मेनली क्वेश्चन में रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट तो सभी क्वेश्चंस में गिवन होगा, जस्ट एक क्वेश्चन होगा जिसमें आपको रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट बनाने को बोला जाएगा, ठीक है। बाकी जो भी डेटा दिया जाएगा वो आपको रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में दिया जाएगा, उसके साथ एडिशनल इंफॉर्मेशन दी जाएगी। आपने वो सारे का सारा जो भी डेटा दिया हुआ है उसको बाइफरकेट करके डालना है। कुछ चीज़ें डालोगे आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में और कुछ डालोगे बैलेंस शीट में। अब इनकम एंड एक्सपेंडिचर में कौन सी चीज़ें डालोगे और बैलेंस शीट में कौन सी डालोगे ये भी समझ लेते हैं। ये हम समझ लेते हैं रिसिप्ट्स एंड पेमेंट को बेस लेके। सबसे पहले आपके पास पैसा आ रहा है कहाँ से? रिसिप्ट से। तो रिसिप्ट्स को बेस लेके मैं आपको समझा देता हूँ। अब जो जितना भी पैसा हमने रिसीव किया है ना, जो सारी की सारी रिसिप्ट्स को हम टू टाइप्स में बाइफरकेट करते हैं। फर्स्ट रेकरिंग और second is one time only. अब रेकरिंग रिसिप्ट्स कौन सी होती हैं? जो बार बार आपको पैसा जिससे मिलता रहता है, ठीक है, बार बार आने वाली चीज़ को हम बोलते हैं रेकरिंग नेचर की, ठीक है। तो ऐसी रिसिप्ट्स क्या हुई, वो रिपीट नेचर की है ना, तो ये हमारी क्या होती हैं, इनकम्स। तो इसको हम रिकॉर्ड करेंगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। ओके।
लेकिन जो वन टाइम हमारे पास रिसिप्ट हो रही है और साल की नहीं बोल रहे हैं, वो दस साल के लिए, पाँच साल के लिए एक बार ही दे दी, या लाइफ टाइम के लिए एक बार रिसिप्ट दे दी, वो हम क्या करेंगे, वो लॉन्ग रन है, उसको हम डालेंगे बैलेंस शीट में, वो हमारी बन जाती है लाइबिलिटीज़। तो सिंपल सी बात है, रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट की रिसिप्ट साइड से आपकी दो आइटम निकलेंगी, एक तो निकलेगी इनकम और दूसरी निकलेगी लाइबिलिटीज़। अब कंफ्यूज मत होना, बच्चे क्या करते हैं रिसिप्ट वाली साइड से भी एक्सपेंडिचर निकालते रहते हैं, नेम से कंफ्यूज नहीं होना। यो आपको इसमें नेम मिलेंगे ना, वो प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में आपके एक्सपेंस थे, इसमें आपके वो इनकम बन जाती हैं। ओके, अकाउंट के नेम से कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट से आपने रिसिप्ट साइड की आइटम्स को दो साइड में ही डाल सकते हो, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट की इनकम साइड में और बैलेंस शीट की लायबिलिटी साइड में। ओके, सेम वे है आपके पास पेमेंट्स भी, जिसको हम दो टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं पेमेंट्स को भी, वो भी हमारी रेकरिंग नेचर की हो सकती हैं और दूसरी हो सकती हैं वन टाइम। अगर हमारी पेमेंट रेकरिंग नेचर की है, हम बार बार हर मंथ कर रहे हैं, हम ईयर पे कर रहे हैं, तो वो हमारा बन जाता है एक्सपेंस। ठीक है, फॉर एग्जांपल हम सैलरी पे कर रहे हैं अपने स्टाफ को, चाहे वो पीएन ही है, चाहे वो अकाउंटेंट है, कोई भी है, सैलरी पे कर रहे हैं ना, तो वो हमें मंथली बेसिस पे पे करनी पड़ेगी, वो तो हमारा एक्सपेंस बन गया। तो ये तो जाएगा कहाँ पे, इनकम एंड एक्सपेंडिचर की एक्सपेंसेस साइड में। ओके, लेकिन जो हमारी वन टाइम एक्सपेंसेस हैं, जैसे कि हमने लॉन्ग टर्म के लिए पैसा लगा दिया है, जैसे सपोज हमने फर्नीचर खरीदा अपने क्लब के लिए, या फिर लैंड खरीदी, बिल्डिंग खरीदी, ऐसी चीज़ें हम क्या करेंगे, वो 10 साल, 20 साल, 15 साल पूरी लाइफ भी यूज़ कर सकते हैं, वो चीज़ें हमारी क्या बन जाती हैं, एसेट्स। तो एसेट्स हमारे जाएंगे बैलेंस शीट में asset side. Okay, important terms देख लेते हैं जो आपने पहली बार सुननी है, जिसका ट्रीटमेंट भी आपको साथ में साथ थोड़ा थोड़ा मैं समझाता जाऊंगा। पहली टर्म्स है हमारे पास सब्सक्रिप्शन, सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली आइटम है, हर एक क्वेश्चन में जे, जे तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि जे हमारी होती हैं npo की मेन इनकम सोर्स। ओके।
सब्सक्रिप्शन का क्या मीनिंग है? अगर आपने कोई भी क्लब चलाया है, उसका कोई भी मेंबर बनना चाहता है, सपोज़ आपने क्लब चला, स्पोर्ट्स क्लब चला लिया एक, कि आप यहाँ पर आके उसमें खेल सकते हो क्लब में, वहाँ पर स्विमिंग पूल है, वहाँ पर बास्केटबॉल कोर्ट है, फुटबॉल ग्राउंड है, जहाँ फिर आपने ट्रैक भी बनाया हुआ है, आप रनिंग कर सकते हो, इतनी फैसिलिटी देके आपने एक क्लब बनाया हुआ है, ठीक है।
तो उस
क्लब को चलाने के लिए भी कुछ खर्चा लगता है ना, सारा कुछ रनिंग एंड मेंटेनेंस कॉस्ट तो आएगी आएगी। तो उस सब के लिए हम क्या करते हैं, जो भी उस क्लब का मेंबर बनेगा उससे सम अमाउंट चार्ज करते हैं। वो फिक्स्ड अमाउंट होगा, वो मंथली बेसिस पे हो सकता है, क्वार्टरली बेसिस पर, ईयरली बेसिस पर, किसी भी बेसिस पर हो सकता है। वो एक फिक्स्ड अमाउंट हम अप मेंबर से चार्ज करते हैं, उनके उनसे सब्सक्रिप्शन लेते हैं, ठीक है, उसे हम बोलते हैं सब्सक्रिप्शंस। तो ये तो हमारी क्या हुई, रेकरिंग नेचर की रिसिप्ट हुई ना। तो रेकरिंग नेचर की रिसिप्ट हमारी बनती क्या है, इनकम। तो इनकम को हम डालेंगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में, ओके। नेक्स्ट टर्म्स है हमारे पास लाइफ मेंबरशिप फीस। अब जो सब्सक्रिप्शन नहीं देना चाहता, कोई अमीर ज़्यादा है, वो बोल रहा है कि यार मुझे मुझसे एक साल का एक इकट्ठा ही ले लो लाइफ मेंबरशिप फीस, मैं मेंबर आपका बनना चाहता हूँ लेकिन मैं एक बार ही पेमेंट करूँगा और लाइफ टाइम मेंबर बनूंगा। जे मेरे से मंथली वगैरह फीस वगैरह नहीं दोगे कि हर मंथ मैं आपको फीस दूं फिर मैं आऊँ, ऐसा नहीं मैं करूँगा। मैं जे लाइफ मेंबरशिप फीस देनी है और मैं लाइफ टाइम मेंबर बन के रहूँगा आपका। तो लाइफ टाइम मेंबरशिप फीस अगर दे रहा है कोई बंदा तो वो एक बार ही देगा ना अपनी ज़िंदगी में, बार बार थोड़ा ना देगा। लाइफ टाइम मेंबर तो बन गया फिर क्लब का वो। तो जो भी चीज़ वन टाइम होती है वो रिसिप्ट हमारी कौन सी होती है, लायबिलिटीज।
तो
एग्जैक्टली लायबिलिटीज को हम डालेंगे बैलेंस शीट में। तो लाइफ मेंबरशिप फीस हमारी जाएगी बैलेंस शीट में। नेक्स्ट है हमारे पास डोनेशन। डोनेशन हमारी दो टाइप की हो सकती हैं, जहां पर डोनेशन हमने करनी नहीं है, हम Not For Profit Organisation है, हम रिसीव करेंगे, ओके। ये हमारी रिसिप्ट ही है डोनेशन। प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में हमारा एक्सपेंस होता था, यहाँ पर हमारा क्या है, इनकम है, रिसिप्ट है, ओके। अब डोनेशन दो टाइप की होती हैं, एक तो जर्नल और दूसरी होती है स्पेसिफिक। जो जर्नल डोनेशन है वो किसने पैसा दे दिया आपको, हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, कि ये लो जर्नली मैं आपको क्लब को डोनेशन देता हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगा कि आप बहुत अच्छे कॉज पे काम कर रहे हो, ठीक है। तो जर्नल डोनेशन दे दी, मैं एज ए npo मैं कहीं पर भी उसको स्पेंड कर सकता हूँ, कोई भी एक्सपेंडिचर उसमें से कर सकता हूँ। उसमें मैं अपनी सैलरी पे कर दूँ अपने एम्प्लॉयज़ की, या फिर बिल्डिंग की रिपेयर करवा लूँ, कुछ भी करूँ, वो जर्नल है, ठीक है। तो जर्नल डोनेशन जब भी मिलती है तो वो हमारी बार बार हमें मिलती रहती है, क्योंकि छोटे छोटे अमाउंट होते हैं, कोई बड़ा अमाउंट नहीं होता। तो वो कभी बंटी दे गया, कभी बबली दे गया, कभी ए दे गया, कभी बी दे गया, कभी एक्स दे गया, कभी वाई दे गया, कोई ना कोई देता रहता है, ठीक है। वो छोटे छोटे अमाउंट होते हैं, ज़्यादा बड़े अमाउंट नहीं होते। इसलिए ये रिसिप्ट हमारी कौन सी होती है, रेकरिंग नेचर की, बार बार मिलती है। तो इसे हम बनाएंगे हमारी इनकम। ओके, तो जे जाएगी इनकम कहाँ पे, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। ओके, लेकिन अगर किसी ने डोनेशन स्पेसिफिक की हुई है, स्पेसिफिक मींस जहाँ फिर किसी स्पोर्ट्स क्लब में हो आप और आपके पास तीन चार कोर्ट तो है लेकिन टेनिस कोर्ट आपके पास है नहीं। ओके, तो एक बंदा आया, वो बोल रहा है कि यार मैंने तो टेनिस भी खेलना होता है, है अमीर ज़्यादा, तो उसने क्या किया, उसने दे दी डोनेशन कि आप जो स्पेसिफिक डोनेशन मैं आपको देता हूँ, इस पैसे से आपने टेनिस कोर्ट ही बनवाना है अपने क्लब में। तो ऐसी स्पेसिफिक डोनेशन हमारी जो रिसिप्ट होती है ना, वो एक ऑब्लिगेशन लेकर आती है साथ में। क्या ऑब्लिगेशन आती है कि ये चीज़ के लिए मुझे पैसा मिला है तो वो मुझे करनी पड़ेगी, ठीक है। ऑब्लिगेशन मीन्स क्या बन गया, लाइबिलिटी बन गई। हमारे पास पैसा आया है, उसके अगेंस्ट उस बंदे ने एक लाइबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन पे क्रिएट कर दी कि ये पैसा मैंने इसलिए आपको दिया है कि आप ये पर्टिकुलर काम कर सको, ठीक है। इसलिए क्या है, ये लाइबिलिटी है हमारी, तो ये जाएगी सीधी की सीधी कहाँ, बैलेंस शीट में। नेक्स्ट है हमारे पास एंडोमेंट फंड रिसिप्ट्स। अब डोनेशन तो कभी आई कभी नहीं आई, ऐसा होता है, ठीक है। लेकिन एंडोमेंट फंड रिसिप्ट क्या है, उसमें एक पर्टिकुलर परमानेंट फंड क्रिएट किया जाता है npo के द्वारा, जिसमें लोग पैसे डाल सकते हैं, ठीक है। तो जे रिसिप्ट भी हमारी वन टाइम होती है, बार बार रिपीट नहीं होती, किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए ही होती हैं। तो इसे भी क्या करेंगे हम, हमारे डालेंगे कहाँ, बैलेंस शीट में। Okay, as a liability. Okay, आगे है हमारे पास sale of obsolete items and waste paper. तो जो भी हमारे पास एब्सोल्यूट आइटम हो चुके हैं, मतलब ख़त्म हो चुकी हैं और वेस्ट हैं, उसको हम बेचते हैं एज ए स्क्रैप। तो ये हमारा क्या है, ये भी हमारा रेकरिंग नेचर का खर्चा होगा ना, बार बार हमारे आइटम्स वेस्ट होंगी, बार बार हम बेचते रहेंगे। तो ऐसे रेकरिंग नेचर के खर्चे को भी हम क्या ट्रीट करेंगे, एज ए इनकम ही ट्रीट करेंगे। ओके, नेक्स्ट आइटम हमारे पास सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट्स। अब जब भी हम किसी भी फिक्स्ड एसेट की सेल करते हैं तो वो हम क्या करेंगे, सिंपली हमारे एसेट्स अकाउंट से ही डिडक्ट कर देंगे जितनी भी उसकी बुक वैल्यू है। लेकिन जो भी इस पे प्रॉफिट और लॉस होगा वो हम बुक करेंगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट को। ओके।
सेवेंथ आइटम है हमारे पास इंटरेस्ट ऑन फंड इन्वेस्टमेंट। अब अगर npo ने कोई भी फंड में किसी में भी इन्वेस्टमेंट की हुई है, वहाँ से इंटरेस्ट आ रहा है, तो वो तो आएगा हमारा ईयरली बेसिस पर, ठीक है। तो जो करंट ईयर का होगा उसे हम क्रेडिट कर देंगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट को as a income. Okay, next item है हमारे पास गवर्नमेंट ग्रांट्स। अब npo के लिए एक गवर्नमेंट ग्रांट्स भी सोर्स होता है फंड रिसीव करने के लिए। अब गवर्नमेंट ग्रांट्स भी हमें एज ए डोनेशन ही एक जर्नल मिल सकती है और एक स्पेसिफिक पर्पस के लिए मिल सकती है। अगर तो ग्रांट मिली है मेंटेनेंस के लिए तो वो तो जर्नल हो गई, अगर ग्रांट मिली है डेवलपमेंट के लिए वो फिर स्पेसिफिक होगी किसी एसेट को डेवलप करने के लिए। ओके, और एज अ डोनेशन ही अब जो ग्रांट हमें जर्नल मिली है वो तो हमारी एज ए इनकम ट्रीट हो जाएगी, ठीक है, लेकिन जो स्पेसिफिक पर्पस के लिए मिली है उसको हम ट्रीट करेंगे लायबिलिटी। नेक्स्ट है हमारे पास ऑनरेरियम्स। अब ऑनरेरियम क्या होता है कि जब आप किसी को ऑनर करते हो किसी गिफ्ट के साथ, बुके के साथ या थोड़ा बहुत कैश देते हो किसी को ऑनर करने के लिए, कैसे करते हैं वो? जैसे सपोज कि आपके क्लब ने स्पोर्ट्स मीट करवा ली अपने क्लब में, सारे ही आ, आ, लोकल क्लब्स की स्पोर्ट्स मीट करवा ली, आपस में कंपटीशन करवा दिया, और वहाँ पर आपने विनिंग टीम के लिए प्राइज़ रख लिया, या फिर जो आपके वहाँ पर चीफ गेस्ट बन के बंदे आए हैं उनको आपने थोड़ा थोड़ा गिफ्ट दे दिए छोटे मोटे, या फिर बुके दे दिया, उन पे खर्चा किया ना, उसे हम बोलते हैं ऑनरेरियम। ओके, तो ये भी हमारा क्या होता है, शॉर्ट टर्म खर्चा होता है, ज़्यादा बड़ा खर्चा नहीं है, तो रेकरिंग नेचर का है, बार बार आप स्पेंड करते रहोगे तो इसको हम क्या करेंगे, एज ए एक्सपेंस ट्रीट करेंगे और डालेंगे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। ओके, नेक्स्ट आइटम है हमारे पास एंट्रेंस फीस या फिर एडमिशन फीस। अब वैसे तो जो एंट्रेंस फीस है, एडमिशन फीस है, वो तो वन टाइम ही पे करता है, कोई भी मेंबर आता है अगर क्लब में तो उसको आने पर ही मिलती लगती है वो फीस, ठीक है। लेकिन हम ये अमाउंट छोटा होने की वजह से इसको मेनली इनकम ही माना जाता है, क्योंकि आर्गुमेंटिंग तो चलती है, इसको कैपिटल मानो या फिर इसको रेवेन्यू नेचर की मानो, लेकिन बेस क्या लिया जाता है कि जो एंट्रेंस फीस है वो तो कोई ना कोई मेंबर आता रहेगा, एंट्रेंस फीस आती रहेगी, फिर से फिर मेंबर आएगा फिर आएगी, वो रेकरिंग नेचर की बना के इसको एज ए इनकम ट्रीट करते हैं हम और इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में डालते हैं। ओके, लास्ट आइटम है हमारे पास लेगेसी।
लेगेसी हमारा वो अमाउंट होता है जब कोई बंदा अपनी विल में लिखकर चला जाता है कि मेरे मरने के बाद मेरी इतनी प्रॉपर्टी इस क्लब के नाम कर दी जाए, ठीक है। मींस क्लब को किसी की विल के सहारे, जब बिल में लिखकर कोई चीज़ मिलती है, प्रॉपर्टी, बिल्डिंग, कोई एसेट कुछ भी मिलता है, तो उसे हम बोलते हैं लिगेसी। तो ये तो हमारी, अ, कोई भी बंदा है उसने एक ही बार देनी होती है, क्योंकि वो एज ए बिल मिलती है, अ, उसके मरने के बाद। तो इसको हम क्या बोलते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए, तो इसको हम ट्रीट करते हैं एज ए लायबिलिटी। ओके।
अगर कोई डाउट है तो एज यूजुअल मेरा जो लाइन है मैं आपको बोलूँगा कि प्लीज़ कमेंट कीजिए, हमारे यूट्यूब पर कमेंट कीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें डीएम कीजिए, फेसबुक पर हमें मैसेंजर पर मैसेज कीजिए, या फिर हमें मेल कीजिए अपने क्वेश्चन, हम उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। ठीक है, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट कीजिए और शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव के साथ जितना ज़्यादा हो सकता है। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Thanks for watching, bye bye, good morning, good afternoon, good evening, good night. जब भी आप वीडियो को देख रहे हो, सत श्री अकाल।